Hello everyone, welcome to today's update. Hopefully आपका सैटरडे अच्छा जा रहा होगा। अब बात करते हैं कि मार्केट में क्या चल रहा है। bitcoin ने कल एक अच्छा खासा डिप दिखाया एंड क्या वो डिप सिग्निफाई करता है, क्या हम यहाँ पे thirty thousand, thirty two thousand वाले लेवल को एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं या नहीं चल सकते हैं, वो मैं यहाँ पे डिस्कस करूँगा, उसकी पॉसिबिलिटी एंड किन पॉइंट्स को हमें ध्यान में रखना है। कल भी हमने आपको बताया था कि अगर ट्रेंड लाइन ब्रेक होती है तो हम ये डंप देख सकते हैं एंड उसी तरीके से यहाँ पे पुल फॉरवर्ड हुआ bitcoin का प्राइस। साथ ही साथ कल काफ़ी लोग ट्वेंटी फाइव डॉलर्स का फ्री Altura का एनएफटी ड्रॉप नहीं ले पाए थे, वो कैसे करना है मैं उस पर थोड़े से क्वेश्चंस आपके आंसर करूँगा, तो वो थोड़ा आपको वीडियो के एंड पे मिलेगा, डोंट मिस दैट. अगर आपको फ्री का लूट बॉक्स चाहिए, make sure to like the video अगर आपको अच्छी लगती है। चलते हैं चार्ट की साइड एंड देखते हैं मार्केट में क्या हो रहा है। हर बार की तरह ये है हमारा फोर आवर का bitcoin chart एंड यहाँ पे आप देख रहे हो कि मार्केट कल इस एरिया से नीचे गिरा है एंड इस एरिया से बाउंस करना स्टार्ट हुआ है। अगर आपको कल की अपडेट याद होगी तो हमने आपको बताया था कि यहाँ पे दो पॉसिबल सिनारियोज हैं। एक तो bitcoin का प्राइस थोड़ा ऊपर जाता है एंड इस मेजर सपोर्ट से ये रेजिस्टेंस लेना स्टार्ट करेगा एंड उसके बाद इस ट्रेंड लाइन को फॉलो करते हुए ऊपर जा सकता है, एक सांप पैटर्न जो आने वाला था। तो इसका जो रीटेस्ट है उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट था कि ट्रेंड लाइन पे रीटेस्ट करे, बट नहीं कर पाया। एंड सेकंड जो हमारा एक्सपेक्टेशन था कि हम इस वाली ट्रेंड लाइन को फॉलो करते हुए फिर नीचे की साइड फॉल करेंगे एंड आप देख सकते हो करंट मार्केट में क्या हुआ है, हम इसी एरिया से नीचे गिरे, दिस वाज दैट कैंडल. तो हम ये एक्सपेक्ट करके चल रहे थे या फिर हम ये एक्सपेक्ट करके चल रहे थे। तो आप देख रहे हो कि ये नीचे वाला सिनारियो यहाँ पे प्ले आउट हुआ एंड उसके अकॉर्डिंगली हमने शॉर्ट भी किया था जो आपसे हमने telegram पे शेयर किया था। वॉल्यूम ज़्यादा नहीं था मार्केट में, इसलिए हम ज़्यादा बड़े शॉर्ट्स नहीं ले रहे हैं, छोटे छोटे प्रॉफिट से ही हमें यहाँ पे काम चलाना चल रहा है। लेकिन अक्यूमुलेशन जोन है जिसकी मैं बात करते हुए आ रहा हूँ कि अक्यूमुलेशन जोन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप प्लीज़ यहाँ पे अक्यूमुलेट करना ना भूलें। हम हर बार पार्ट्स में एक्यूमुलेट करते हैं and this area has a very high chance of getting a bounce from BTC. अभी वीकेंड में वॉल्यूम लो रहता है तो मैं एक्सपेक्ट करके चल रहा हूँ कि हम मोस्ट प्रोबेबली इस ट्रायंगल के अकॉर्डिंगली नीचे जाते हुए गिरेंगे एंड यहीं कहीं से एक बाउंस हम एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं। That is something that I am confident about. अभी हम देखते हैं थोड़े लार्जर टाइम फ्रेम से बीटीसी क्या हमें दिखा रहा है। तो ये डेली टाइम फ्रेम का चार्ट है बीटीसी का एंड आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये वाला जो सपोर्ट एरिया है, this is the accumulation zone in daily time frame and ये अच्छे से सपोर्ट की तरह काम कर रहा है। इसने ऑलमोस्ट ये सपोर्ट होल्ड करके रखा हुआ है फिफ्टीन फरवरी से एंड अभी भी इसको कंटिन्यू कर रहा है। साथ ही साथ यहाँ पे एक ब्लू वाली ट्रेंड लाइन जो है, this trend line is also looking good and इस ट्रेंड लाइन के अलोंग हम हो सकता है बीटीसी का मूवमेंट देखें आने वाले टाइम में and this is something that we are expecting कि यहाँ से ग्रो करेगा बीटीसी। बीटीसी काफ़ी टाइम से डाउन है, we need a good fifty K तक का jump on BTC right now. ठीक है, बीटीसी में एक पचास के तक का जंप आ सकता है, हो सकता है उसके बाद फॉल करे, लेकिन एक फिफ्टी के का जंप मेरे हिसाब से it, it should be coming soon. चाहे उसके उससे पहले हम थर्टी सिक्स के, थर्टी फाइव के के लेवल्स भी देख ले, लेकिन I am pretty confident कि फिफ्टी के जाएगा, उसके बाद दोबारा से डंप आने के चांसेस ज़्यादा हैं इसकी साइड। अभी हम देखते हैं इथीरियम पे क्या चल रहा है। इथीरियम अपने एक्यूमुलेशन जोन पे है। हमने ये एक्यूमुलेशन जोन आपसे कल भी डिस्कस किया था कि this is something that Ethereum bounces a lot from. तो इथीरियम यहाँ पे twenty seven hundred eighty eight dollar से दोबारा से आप देख रहे हो बाउंस किया है एंड अब ये अक्यूमुलेशन जोन है तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा बाई कर लेता हूँ हमेशा ही, चाहे इसके नीचे भी ब्रेक करे but we have a good triangular support, तो ये इसको ऊपर ले आएगा। And this is opportunity for a quick long. अगर आप देखो कि यहाँ से किसी ने अगर बाई कर लिया होता कल की वीडियो देख के हमारी, जहाँ पे हमने इथीरियम का यही जोन डिस्कस किया था कि this zone is going to be very important, तो यहाँ पे क्विक लॉन्ग आप आराम से ले सकते थे, ठीक है। तो दिस तर-, इस तरीके से आपको इस मार्केट में ट्रेड करना है। यहाँ पे कोई बड़े hundred percent, two x, three x के मूव्स अभी नहीं आएंगे। एज अ ट्रेडर आप इस मार्केट में पैसे कमा सकते हो, लेकिन एज समवन जो बहुत ज़्यादा बड़े रिटर्न्स एक्सपेक्ट कर रहा है इस मार्केट में ये कर पाना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि वॉल्यूम नहीं है मार्केट में। वॉल्यूम देख रहे हो आप मार्केट में बिल्कुल ना के बराबर है। जब डंप होता है तभी वॉल्यूम वापस आती है। That's it. कोई बड़ी वॉल्यूम के साथ एक ब्रेकआउट हमें नहीं देखने को मिल रहा है जिसका हम काफ़ी टाइम से इंतजार। आज भी मेरा यही प्लान रहेगा कि अक्यूमुलेशन जोन्स तक का वेट करो bitcoin का, वहाँ पे थोड़ा अक्यूमुलेट करो, मार्केट थोड़ा अपसाइड लेगा, वहाँ पे हम इसको सेल कर देंगे। अगर हम एम ए सी डी की साइड देखें तो एम ए सी डी भी आपको कुछ इस तरीके का ही सिग्नल दे रहा होगा कि मार्केट अभी थोड़ा नीचे जा रहा है, ठीक है, थोड़ी देर ये नीचे जाएगा, उसके बाद धीरे धीरे ऊपर जाना स्टार्ट करेगा। प्रॉबेबली मंडे को हम एक राइज देखेंगे मार्केट में, और मंडे के राइज के लिए अभी से अक्यूमुलेट कर लो, अच्छा रहेगा। I think उसके बाद हम ऊपर की साइड सेल कर सकते हैं एंड अच्छा खासा शॉर्ट यहाँ पे प्रॉफिट हम बना सकते हैं, ठीक है। ये मेरा प्लान रहेगा। bitcoin को सारे altcoins फॉलो कर रहे हैं, तो आप किसी भी altcoin में ट्रेड कर रहे हो उसके अराउंड आप इसको बाय सेल कर सकते हो। बात करते हैं थोड़ा Ape Coin की, क्योंकि Ape Coin को लेके काफ़ी रिक्वेस्ट आ रहे हैं। तो Ape Coin में वही चल रहा है। देखो अभी इसमें इतना डेटा नहीं है कि हम इसमें TA कर पाए, हमें नहीं पता है कौन से पैटर्न्स को ढंग से फॉलो करता है नहीं करता है। तो बेस्ट रहेगा कि आप ट्रेंड लाइन्स ड्रॉ करना स्टार्ट करो इस पर एंड ट्रेंड लाइन्स के अलोंग इसको ट्रेड करना स्टार्ट करो। कुछ टाइप की ट्रेंड लाइंस आपको आराम से यहाँ पे दिख जाएंगी। चैनल ब्रेक्स हो रहे हैं इसमें काफ़ी सारे, तो उन चैनल ब्रेक्स पे आप नज़र रखो। आप देख रहे हो कि यहाँ अगर ब्रेकआउट हुआ है, यहाँ पे एक सपोर्ट फॉर्म कर लेता है तो एक अच्छा खासा ऊपर की साइड मूवमेंट देगा। अगर नहीं कर पाता है तो फिर ये गिरेगा अराउंड ट्वेंटी डॉलर्स के एरिया तक। This is how it is moving. तो इसके अलोंग हम देखते हुए चलेंगे। I think अभी ट्वेंटी डॉलर्स आने के ज़्यादा चांसेस हैं Ape Coin के rather than going too much up. बाकी वॉलेटाइल कॉइन है, नया कॉइन है मार्केट में, लिक्विडिटी के इश्यूज हैं इसको, तो that's why हम यहाँ पे इसको ज़्यादा मार्जिन असाइन नहीं करेंगे। Now let's talk about Altura and Altura का जो एनएफटी है, जो काफ़ी लोग कल नहीं क्लेम कर पाए, वो कैसे क्लेम करना है ढंग से। तो आपको जस्ट अपना यहाँ पे ईमेल डालना है। फॉर एग्जांपल मैं डालता हूँ crypto jargon at Gmail dot com. आपको बस नोटिफाई में क्लिक करना है, उसके बाद आपको अपना बस वॉलेट कनेक्ट करना है, ठीक है। तो मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ, इसीलिए मेरे को यहाँ पे बोलेगा कि आप ऑलरेडी कनेक्ट कर चुके हो। लेकिन काफ़ी लोगों को एक एरर आ रहा है कि वॉलेट मस्ट बी फोर्टी डेज और ओल्डर, राइट। फोर्टी डेज और ओल्डर का क्या मतलब है कि आपने जो भी वॉलेट से कनेक्ट करा है, अगर उसमें कोई ट्रांजैक्शन है जो कि चालीस दिन या उससे पहले हुआ है, तभी आप एलिजिबल हो। क्योंकि काफ़ी लोग क्या करेंगे कि नया वॉलेट बनाएंगे और बहुत सारे वॉलेट्स यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे। तो that's why उन्होंने एक सेफ्टी फीचर यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया है। तो अगर आपके पास एक पुराना वॉलेट नहीं है तो यहाँ पे आपका क्लेम करना थोड़ा मुश्किल रहेगा, that's why वो एरर आपको आ रहा है। बाकी Altura ये कर क्यों रहा है, क्यों ये फ्री में देगा, तो उसका रीज़न ये है कि इनका market place we two version two जो है वो लॉन्च हो रहा है। आप सबको पता है Altura क्या है। Altura एक गेमिंग एनएफटी का मार्केट प्लेस है। बेसिकली जो भी गेम्स एनएफटी इंट्रोड्यूस करते हैं अपने इकोसिस्टम में, उनके लिए Altura एक गो टू प्लेस प्रोवाइड करता है कि आप अपना गेम्स का कलेक्शन यहाँ पे डाल सकते हो। फॉर एग्जांपल मेटा स्ट्राइक का आप देख रहे हो, हमने देखा इसमें वर्ल्ड ऑफ डी फिश का भी था। तो यहाँ पे इनका जो मार्केट प्लेस है चेंज हो रहा है, ये मार्केट प्लेस का करंट यूआई है, तो ये लोग यूआई पूरा चेंज करेंगे जो कि गेमिंग फोकस होगा। अभी ये गेमिंग फोकस इतना लग नहीं रहा है। साथ ही साथ ये कलेक्शंस को प्रेफरेंस देंगे। यहाँ पे अभी आप देख रहे हो इंडिविजुअल एन एफ टीज़ दिख रही हैं, तो ये लोग इसको चेंज करेंगे, ऐसे कलेक्शंस को ज़्यादा ये लोग प्रायोरिटी देंगे। यहाँ पे कलेक्शंस के हिसाब से लिस्ट होगी सारी एनएफटीज। इसके बाद ये वी टू में अभी क्या है, ये बी एस सी चेन पे चलता है, तो ये वी टू में जो है इंट्रोड्यूस करेंगे मल्टी चेन का सपोर्ट। आप पॉलीगॉन इथीरियम के एनएफटीज भी यहाँ पे ला सकते हो। तो Altura काफ़ी सारे यहाँ पे नए नए इनोवेशंस लेके आ रहा है अपने मार्केट प्लेस पे, तो that's why they are doing this give away, ताकि वो यूज़र बेस अपना इंक्रीज कर सके। एंड जैसे ही यूज़र बेस इंक्रीज होता है then they get even better and better deals for you guys. उस साथ ही साथ Altura का अपना खुद का टोकन है ए एल यू टोकन, आलू टोकन, जिसके बारे में हम बात कर चुके हैं। Altura का टोकन बहुत स्ट्रॉन्ग टोकन रहेगा आने वाले टाइम में, क्योंकि this project was formed by very very great team. हमने काफ़ी वर्क करा है इन लोगों के साथ भी, दैट्स वाई वी नो कि ये अच्छी टीम है एंड एक अच्छा रिटर्न भी आपको ला के देती है। आप देख रहे हो कि इनका जो नेटिव टोकन है आलू, वो यूज़ होता है एनएफटीज के बाय एंड सेल में, that's why it has a decent utility. तो अगर आप आलू में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो आप कर सकते हो, that is up to you. इसके बाद ये लोग नोटिफिकेशन का सिस्टम भी इंट्रोड्यूस करने वाले हैं। तो फॉर एग्जांपल अभी मेरे पास कोई एनएफटी है वो बिक गई या फिर मैंने कोई एनएफटी खरीद ली, तो कोई नोटिफिकेशन का सिस्टम नहीं है, तो ये लोग एक नोटिफिकेशन सिस्टम भी यहाँ पे इंट्रोड्यूस करेंगे। तो मार्केट प्लेस को पूरा रिवैम्प किया जा रहा है एंड इसी को सेलिब्रेट करने के लिए they are giving away this loot की फ्री में पच्चीस डॉलर की। एंड आप देख रहे हो Altura के ट्विटर पे भी आपको दिख जाएगा कि क्या हो रहा है। Altura के ट्विटर को आप जरूर फॉलो करना, इनकी कम्युनिटीज़ के लिंक मैं नीचे डाल दूंगा। ओके, सो अगर आपके पास कोई वॉलेट है जो फोर्टी डेज या ओल्डर है तो आप आराम से इसे कनेक्ट करिए एंड फ्री में आपको पच्चीस डॉलर का यहाँ पे रिवॉर्ड मिल जाएगा। कुछ आपको फीस वीस नहीं देनी है, एकदम फ्री है। एंड जाके Altura को फॉलो करिए ताकि आप उस लूट बॉक्स को कैसे क्लेम करना है वो उसके लिए एकदम तैयार रहें। तो that was it for this update guys. Make sure you check out Altura and उसका जो ईमेल नोटिफिकेशन है वो ऑन करो, जाके अपना वॉलेट कनेक्ट करो। फ्री में आपको पच्चीस डॉलर मिल रहा है, कुछ देना वेना है नहीं। लूट बॉक्स की की मिलेगी, आप लूट बॉक्स खोलना, आपको कोई अच्छा रिवॉर्ड मिलेगा, तो बस मज़े ही मज़े है। लास्ट टाइम हमने एटीन हंड्रेड डॉलर्स का एनएफटी निकाला था लाइव पे अपने, तो यहाँ पे कुछ भी हो सकता है। नाउ समराइजिंग बीटीसी का क्या एनालिसिस रहा हमारा कि मार्केट आज थोड़ा सा नीचे जाने के चांसेस ज़्यादा हैं, थोड़े लो वॉल्यूम से नीचे जाना स्टार्ट करेगा। Thirty seven, thirty seven, five hundred dollars का रीजन आप एक्सपेक्ट करके आराम से चलिए एंड उसके लिए मेंटली प्रिपेयर रहिए, उस हिसाब से आप अपना ट्रेड्स यहाँ पे पोजीशन करिए। So that was it for this update guys. कैसी लगी अपडेट कमेंट करके जरूर बताएं एंड लाइक कर देना वीडियो को ताकि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुँच सके। Thank you for watching, I will see you in the next one.
Yeah, uh, yeah, no. बजे रिपीट पे ये बीट गोरी पैग खींचे नीट लफ्ज मेरे हथियार पहली चोट में के सीन जैसे गिलटीन रगो मैं बैरा निकोटीन।